नमस्कार और आज के लेक्चर में आपका स्वागत है, जिसका शीर्षक है CNC programming basics, Techniques और Industry Applications. मैं इस महत्वपूर्ण विषय में आपका मार्गदर्शन करने के लिए उत्साहित हूं, क्योंकि CNC programming आधुनिक मैन्युफैक्चरिंग के, के केंद्र में है और इसे सीखकर ऑटोमोटिव, एरोस्पेस और प्रिसीजन इंजीनियरिंग जैसी कई इंडस्ट्रीज में अवसरों के द्वार खुलते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। CNC programming के महत्व को समझना, CNC मशीनों के मुख्य घटक, incremental बनाम absolute systems, CNC programming basics सीखना, G-code और M-code, practical CNC programming skills का उपयोग, CNC control systems और सॉफ्टवेयर को नेविगेट करना, सामान्य CNC चुनौतियों का सामना, Industry 4.0 में CNC systems का महत्व। नमस्कार और CNC programming के बेसिक्स सीखने के कोर्स में आपका स्वागत है। इस कोर्स में क्या-क्या शामिल है ये जानने से पहले आइए समझते हैं कि CNC programming सीखना या कम से कम इस क्षेत्र का थोड़ा ज्ञान होना क्यों जरूरी है। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में CNC industry में करियर बनाने के सबसे रोमांचक पहलुओं में से एक है नौकरी की संभावनाएं। अभी के समय में एक स्किल गैप है जिसके चलते मशीनिस्ट और प्रोग्रामर्स की भारी मांग है। CNC मशीनों का उपयोग आजकल बहुत अधिक होता है और कई ऐसी इंडस्ट्रीज हैं जिनमें आप काम कर सकते हैं। Manufacturing industry अब बहुत हद तक computer numerical control CNC machining पर निर्भर है, जिसमें पहले मैनुअल रूप से संचालित मशीनरी जैसे lathe, shaping machine, vertical mills और सेंटर लेथ्स का उपयोग होता था। कई इंडस्ट्रीज के मैन्युफैक्चरर्स fabrication और मैन्युफैक्चरिंग एप्लीकेशंस के लिए CNC Machining को इसके फायदों के कारण चुनते हैं। ये प्रोडक्शन को कुशल, तेज और सटीक बनाता है, जो बड़ी मात्रा में वस्तुओं के निर्माण के लिए आदर्श है। ये कोर्स Numerical Control का बेसिक इंट्रोडक्शन, इसका इतिहास और इसे आधुनिक इंडस्ट्री में कैसे इंटीग्रेट किया गया है, से शुरू होगा। फिर हम CNC मशीनों के विभिन्न लोकप्रिय प्रकारों के बारे में चर्चा करेंगे। अंत में हम CNC programming के Basics सीखेंगे, जिसमें प्रोग्रामिंग फॉर्मेट, G-code और M-code जैसे विभिन्न प्रकार के कोड्स की व्याख्या शामिल होगी और भी बहुत कुछ। कई सालों तक Machine Tools को कुशल मशीनिस्ट द्वारा ऑपरेट किया जाता था और उनकी गति, टूल कॉन्फ़िगरेशन, फीड, ट्रेड और मशीन से संबंधित अन्य निर्णय मशीनिस्ट द्वारा लिए जाते थे। प्रोडक्ट और मशीन की गुणवत्ता मशीनिस्ट की कुशलता, ज्ञान और स्किल्स पर निर्भर करती थी। यह लगभग असंभव था कि दो अलग-अलग ऑपरेटर्स समान प्रोडक्ट्स बना सकें।
वास्तव में एक ही ऑपरेटर भी समान प्रोडक्ट्स को सफलतापूर्वक नहीं बना सकता था। एयरक्राफ्ट और ऑटोमोटिव इंडस्ट्रीज में आवश्यक जटिल आकार मैनुअल तरीकों से संभव नहीं थे। यह सब 1960s में शिकागो में हुए एक मशीन टूल प्रदर्शनी के दौरान बदल गया, जहां लगभग 100 से अधिक न्यूमेरिकली कंट्रोल्ड सी मशीनों को प्रदर्शित किया गया, जिसने काफी ध्यान आकर्षित किया। ये CNC मशीनें हमारे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का हिस्सा बन गई। Machine Tools की Numerical Control को एक ऐसी प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जिसमें एक डिकोडेड प्रोग्राम के जरिए Machine Tools के विभिन्न फंक्शंस को ऑटोमेट किया जाता है, जिसमें मटेरियल, टूल पोजीशन और मूवमेंट्स के बारे में सटीक निर्देश होते हैं, जो अक्षरों, संख्याओं और कभी-कभी स्पेशल सिंबल्स के रूप में होते हैं। ये प्रोग्राम मैन्युअली जनरेट किए जाते हैं। CNC सिस्टम्स को समझना बेहद महत्वपूर्ण है क्योंकि वे Industry 4.0 की यात्रा में एक मील का पत्थर हैं। तो आइए संक्षेप में CNC सिस्टम को समझते हैं और इस प्रक्रिया में शामिल स्टेप्स को जानते हैं। पहला स्टेप एक डिजाइन या ड्राइंग बनाना होता है, साथ ही मैन्युफैक्चरिंग नोट्स तैयार करना होता है जो प्रोडक्ट के डायमेंशंस और स्पेसिफिकेशन को बताता है जिसे मैन्युफैक्चर किया जाना है। अगले स्टेप में ड्राइंग और मैन्युफैक्चरिंग नोट्स के आधार पर एक प्रोग्राम लिखा जाता है। इसके बाद पंच नामक एक डिवाइस का उपयोग किया जाता है जो डेटा स्टोरेज का एक रूप होता है। इसमें एक लंबी पेपर स्ट्रिप होती है जिसमें छेद किए जाते हैं। पंच टेप में लिखा हुआ प्रोग्राम होता है जो ड्राइंग को निर्देशों में अनुवादित करता है। अगले स्टेप में रीडर नामक एक अन्य डिवाइस इस पंच टेप को पढ़ता है और निर्देशों को संबंधित इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में बदलता है। ये सिग्नल्स एक कंट्रोलर को प्राप्त होते हैं जो मशीन को संबंधित निर्देश भेजता है। अंत में मशीन कंट्रोलर से सिग्नल प्राप्त करता है और आवश्यक मूवमेंट्स जैसे स्पिंडल रोटेशन, टेबल मूवमेंट और अन्य ऑपरेशंस करता है। CNC मशीन में एक अतिरिक्त फीचर होता है जिसे अनबोर्ड कंप्यूटर कहते हैं, जिसे Machine Control यूनिट भी कहा जाता है। सरल शब्दों में मशीन के फंक्शंस को इसके निर्माण के समय कंप्यूटर में कोड किया जाता है और ये मशीन के बंद होने पर भी मिटते नहीं हैं। एमसीयू में मैनुअल इनपुट या पार्ट प्रोग्राम के लिए एक कीबोर्ड होता है। ऐसे प्रोग्राम्स कंप्यूटर की रैंडम एक्सेस मेमोरी रैम में स्टोर होते हैं।
इन्हें कंट्रोल यूनिट द्वारा वापस चलाया जा सकता है, एडिट किया जा सकता है और प्रोसेस किया जा सकता है। MCU में एक ग्राफिकल स्क्रीन भी होती है, जिसमें प्रोग्राम और जनरेटेड टूल पाथ को डिस्प्ले किया जा सकता है। CNC कंट्रोल्स को सॉफ्ट वायर्ड सिस्टम्स भी कहा जाता है क्योंकि इनके ज़्यादातर कंट्रोल फंक्शंस कंट्रोलर सॉफ्टवेयर प्रोग्राम्स द्वारा लागू किए जाते हैं। सीएम मशीनों का उपयोग यूनिवर्सली किया जा सकता है और इन्हें सिर्फ कभी कभी रखरखाव के लिए बंद करना पड़ता है। इन मशीनों को ऑपरेट करने के लिए कम स्किल वाले ऑपरेटर्स की ज़रूरत होती है। मैनुअल लेथ्स या milling मशीनों के विपरीत CNC मशीनों को बेहतर सॉफ्टवेयर के जरिए अपडेट किया जा सकता है जो मशीनों को चलाने के लिए उपयोग होता है। ऐसी CNC मशीनों के लिए प्रशिक्षण वर्चुअल सॉफ्टवेयर और सिमुलेटर्स जैसे गेडम, Fanuc CNC Machining Simulation, Autodesk CNC Machining, PowerMill और कई अन्य का उपयोग करके किया जा सकता है। CNC मशीन के मुख्य घटक है part program input device, machine control unit MCU, drive system, feedback system और डिस्प्ले यूनिट। पार्ट प्रोग्राम निर्देशों की एक श्रृंखला होती है जो उस काम को बताती है जो एक पार्ट पर किया जाना है और इसे CNC computer Numerical Control software के नियंत्रण में कंप्यूटर द्वारा आवश्यक प्रारूप में लिखा जाता है। इसमें ड्राइंग शीट से एक प्रोग्राम शीट तैयार करना शामिल होता है। अगला घटक है पार्ट प्रोग्राम का इनपुट डिवाइस। इन डिवाइसेस का उपयोग पार्ट प्रोग्राम को CNC मशीन में इनपुट करने के लिए किया जाता है। आमतौर पर उपयोग किए जाने वाले तीन इनपुट डिवाइसेस है tape reader, magnetic tape reader, date और R S two three C communication के जरिए कंप्यूटर। ये डिवाइसेस कोडेड निर्देशों को पढ़ते हैं और उन्हें मशीन के समझने योग्य प्रारूप में बदल देते हैं। अगला घटक है MCU या Machine Control Unit, जैसा कि हमने पहले चर्चा की थी। ये CNC प्रोग्राम्स को जनरेट, स्टोर और प्रोसेस करता है। इसमें मशीन की मोशन कंट्रोलर भी होता है जो एग्जीक्यूटेबल सॉफ्टवेयर के रूप में होता है। अगला घटक है drive system. CNC मशीन का मुख्य कार्य है इसके एलिमेंट्स जैसे वर्कपीस, टूल और स्पिंडल में स्वचालित और सटीक गति नियंत्रण प्रदान करना। कई ड्राइव्स का उपयोग इस नियंत्रित गति को मशीन के एलिमेंट्स तक पहुंचाने के लिए किया जाता है। drive system में ड्राइव मोटर्स और बॉल लीड स्क्रूज शामिल होते हैं। कंट्रोल यूनिट ड्राइव मोटर्स को नियंत्रित सिग्नल भेजती है जो बारी बारी से बॉल स्क्रूज को घुमाते हैं, जिससे मशीन के घटकों जैसे स्पिंडल में गति होती है। अगला और सबसे महत्वपूर्ण घटक है मशीन टूल। ये MCU से सिग्नल प्राप्त करके पार्ट के निर्माण के लिए आवश्यक ऑपरेशन को करने में सक्षम होता है।
अगला घटक है feedback system. फीडबैक डिवाइसेस का उपयोग नियंत्रक को जानकारी वापस भेजने के लिए किया जाता है। ये एक क्लोज्ड लूप सिस्टम में होता है। इस प्रकार के feedback systems को हम इस कोर्स में बाद में तब चर्चा करेंगे जब हम क्लोज्ड लूप सिस्टम के बारे में जानेंगे। अंत में हमारे पास डिस्प्ले यूनिट है। डिस्प्ले यूनिट मशीन और ऑपरेटर के बीच एक इंटरैक्टिव डिवाइस के रूप में काम करता है। जब मशीन चल रही होती है तो डिस्प्ले यूनिट मशीन की वर्तमान स्थिति जैसे स्लाइड की स्थिति, spindle RPM, feed rate, part program आदि दिखाता है। अब आइए विभिन्न प्रकार की CNC मशीनों के बारे में बात करते हैं। पहला प्रकार है पॉइंट टू पॉइंट CNC मशीनें। इस प्रकार की CNC मशीनें गति पर आधारित होती हैं और इन्हें कंटिन्यूअस पाथ CNC मशीनें भी कहा जाता है। इस सिस्टम में टूल और वर्कपीस को एक विशेष स्थान पर रखा जाता है जबकि टूल ऑपरेशन करता है, जैसे कि drilling. ऑपरेशन पूरा होने के बाद टूल या वर्कपीस को अगले ऑपरेशन की स्थिति में ले जाया जाता है। इस सिस्टम में तब तक यह चक्र दोहराया जाता है जब तक कि सभी ऑपरेशंस पूरे नहीं हो जाते। टूल या वर्कपीस की गति और स्पीड का मशीनिंग प्रक्रिया पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, पारंपरिक मशीनिंग विधियों के विपरीत। मशीन को दी जाने वाली डायमेंशनल जानकारी टूल या वर्कपीस के स्लाइड्स की एक श्रृंखला की स्थिति होती है। मूल रूप से इस प्रक्रिया के लिए एक प्रारंभिक बिंदु और अगला बिंदु आवश्यक होता है। उदाहरण के लिए यदि चार छेद बनाने हैं तो प्रोग्राम बस चार बिंदुओं को निर्दिष्ट करेगा, जैसे कि एक, दो, तीन और चार, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, और मशीन टूल उन बिंदुओं पर drilling ऑपरेशन करेगा। सर्वो सिस्टम स्लाइड्स को स्थिति में ले जाता है और जब तक कटर पीछे नहीं हटता कोई और मूवमेंट नहीं होता। इस सिस्टम का उपयोग करने वाली मशीनों में drilling, बोरिंग और टैपिंग मशीनें शामिल हैं। जिन सिस्टम्स में कटिंग ऑपरेशन प्रगति पर है, वहां टूल या वर्कपीस की स्लाइड्स लगातार चलती हैं ताकि कोणीय सतहें घुमावदार या 3D कंटूर उत्पन्न हो सके। milling मशीनें इस सिस्टम को काफी अच्छे से अपनाती हैं। अब हमारे पास incremental और absolute CNC मशीनें हैं। सबसे पहले incremental सिस्टम पर चर्चा करते हैं। इस सिस्टम में दूरी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक मापी जाती है। उदाहरण के लिए अगर बिंदु A के निर्देशांक 2, 3 है और बिंदु B के निर्देशांक 6, 8 है, तो इसे x equal to 4 और y equal 5 द्वारा दर्शाया जाएगा। अब अगर पांच अलग अलग स्थानों पर पांच छेद ड्रिल करने हैं तो मूवमेंट के लिए command plus 500, plus 200, plus 600, minus 300, minus 700 और माइनस 300 होगी।
इस सिस्टम का मुख्य लाभ यह है कि प्रोग्राम का निरीक्षण करना सरल होता है, क्योंकि प्रत्येक एक्सिस के लिए दिए गए कमांड्स का कुल योग अंत में शून्य होना चाहिए। यदि कुल योग शून्य नहीं होता है तो इसका मतलब है कि कोई गलती हुई है। इसके अलावा इस प्रोग्रामिंग में मिररिंग करना भी आसान होता है, क्योंकि इसमें केवल कमांड्स के चिन्ह साइन को बदलने की आवश्यकता होती है। अब हमारे पास Absolute System है। इस सिस्टम में मूवमेंट को ओरिजिन मूल बिंदु के संदर्भ में मापा जाता है। उदाहरण के लिए अगर बिंदु A से बिंदु B तक मूवमेंट करनी हो तो इसे x equal six और y equal eight द्वारा दर्शाया जाएगा। अब इस प्रकार के सिस्टम में अलग अलग स्थानों पर पांच छेद ड्रिल करने के लिए मूवमेंट का command plus five hundred, plus seven hundred, plus और प्लस थ्री होगा। इस सिस्टम का मुख्य लाभ यह है कि टूल ब्रेक होने, टूल बदलने या पार्ट्स की जांच के कारण होने वाले रुकावटें स्थिति को प्रभावित नहीं करती हैं। एंड इसके अलावा डायमेंशनल डेटा को बहुत आसानी से बदला जा सकता है। मुझे उम्मीद है कि इस लेक्चर ने आपको CNC Programming को उत्साह के साथ आगे बढ़ाने का ज्ञान और आत्मविश्वास दिया है। अगर आपको ये वीडियो उपयोगी लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। अगर आपके कोई सवाल है तो उन्हें कमेंट्स में लिखें और मैं मदद करने के लिए तैयार रहूंगा।